Hello everyone, good good evening, नमस्कार। Agriculture Adda247 में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो मेरा नाम है डॉक्टर मीनाक्षी राठी और हम यहाँ मिलते हैं entomology की कंसेप्चुअल क्लासेस में। तो ये क्लासेस आपकी फाउंडेशन को स्ट्रॉन्ग करने के लिए रखी गई हैं ताकि जब एग्जामिनर आपको ट्रिक करे, गुगली फेंके, तो आप फटाफट से उसका आंसर कर पाएँ, है ना। तो इसीलिए ये क्लासेस हम आप लोगों के लिए कंसेप्चुअल क्लासेस लेकर आ रहे हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि हमारी वीडियोस आपको सबसे पहले नज़र आए। अड्डा की ऐप अगर अभी तक डाउनलोड नहीं की है तो अड्डा की ऐप भी फटाफट से डाउनलोड कर लीजिए। You know all the benefits, इसमें आपको आपके सारे जॉब अलर्ट्स मिलेंगे, आपको क्विज प्रैक्टिस करने को मिलेगी, तो बहुत सारे क्वेश्चंस के टच में आप आएंगे। साथ साथ इसमें आर्टिकल्स मिलेंगे, वीडियोस अलाइन मिलेंगी, तो काफ़ी सारा कंटेंट आपको ऐप में मिलता है। फटाफट से अपने प्ले स्टोर में जाइए और अपने ऐप को डाउनलोड कीजिए, अड्डा 24/7। तो आज बात करते हैं टॉपिक की। तो आज का टॉपिक है रिप्रोडक्शन, यानी कि रिप्रोडक्शन में क्या क्या होगा। जी बिल्कुल। <laughs> चलिए, तो रिप्रोडक्शन के ऑर्गन्स कौन से कौन से होते हैं, किस तरीके से Insects में रिप्रोडक्शन होता है, तो वो हम आज की क्लास में देखने वाले हैं इंसेक्ट रिप्रोडक्शन के अंडर। सो फार हमने एक्सक्रीटरी सिस्टम कर लिया है, हमने आ, और क्या किया भाई, हमने हेड्स, लेग्स, विंग्स सब अच्छे से कवर कर लिए हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम कवर कर लिया है, रेस्पिरेशन सिस्टम कवर कर लिया है। तो आज रिप्रोडक्शन की बारी है। तो रिप्रोडक्शन का बच्चे मतलब क्या होता है कि अपनी जैसी प्रोजनी को जन्म देना is reproduction. और बेसिकली बायोलॉजिकली हर स्पीशी का आ, यही एम होता है कि उसे अपना जीनोम, अपना डीएनए को अमर करना होता है। इसीलिए वो अपनी जैसी स्पीशी पीछे प्रोड्यूस करके जाते हैं ताकि उसका डीएनए रेप्लिकेट हो, क्योंकि कोई भी इंसान हो या इंसेक्ट हो, अमर तो हो नहीं सकता, है ना। सो बॉडी डिस बॉडी तो मर जाएगी, लेकिन उसका डीएनए वो दूसरी बॉडी में ट्रांसफ़र करके जाते हैं। तो इसी तरीके से, क्योंकि हम सब लोग जो हैं इमॉर्टल होना चाहते हैं, अपनी जैसी प्रोजनी को पीछे छोड़कर जाना चाहते हैं, बायोलॉजिकली हर स्पीशी का एम यही होता है। अब आप सोचोगे मैम इसीलिए थोड़ी पैदा हुए हैं, हमें जॉब करनी है, हमें नौकरी लगना है, हमें अच्छी गाड़ी चाहिए, अच्छा बंगला चाहिए। तो ये आप ऑफ कोर्स ये आपके एम है। I am talking about the biological aim.
चलिए तो एक बार डेफिनेशन देख लेते हैं रिप्रोडक्शन की। Usually insects are bisexual, insects bisexual होते हैं generally, but sometimes reproduction also occurs by parthenogenesis और हर्मोफ्रॉडिज्म। तो Insects में जो है जनरली तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, यानी कि जब मेल और फीमेल गैमीट्स मिलते हैं तभी फर्टिलाइजेशन होता है और जाइगोट बनता है। लेकिन कुछ इंसेक्ट में पार्थेनोजेनेसिस और हर्मोफ्रोडिज्म भी देखा गया है, यानी कि without sexual activity, without mating of male और फीमेल गैमीट, इसमें जो है पूरा इंडिविजुअल डेवलप हो जाता है, यानी कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को जो है ओवरकम कर लिया जाता है। तो ये आ, आपके मतलब दोनों तरीके के रिप्रोडक्शन Insects में मौजूद है। आपको अगर याद हो, हमने अपनी फर्स्ट क्लास में ये एक रीज़न भी पढ़ा था कि क्यों इंसेक्ट का नंबर धरती पर इतना ज़्यादा है और क्यों पूरा जो आपका अर्थ्रोपोडा फाइलम है उसमें से थ्री फोर्थ पॉपुलेशन केवल Insects की है। तो उसमें एक पॉइंट ये भी था क्योंकि इनके पास ये आज़ादी होती है कि वो सेक्सुअली भी रिप्रोड्यूस कर पाते हैं और एसेक्सुअली भी रिप्रोड्यूस कर पाते हैं। तो बेसिकली रिप्रोडक्शन इनका काफ़ी अच्छा होता है। ज़्यादा प्रोजनी को जन्म देंगे तो ऑफ कोर्स धरती पर राज यही करेंगे। तो पॉपुलेशन वाइज धरती पर राज केवल इंसेक्ट करते हैं और सबकी पॉपुलेशन इनसे कम ही होती है। चलिए तो अब बात करते हैं रिप्रोडक्टिव सिस्टम की। रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो है दो भागों में बांटा गया है, इंटरनल रिप्रोडक्शन और एक्सटर्नल रिप्रोडक्शन। इंटरनल रिप्रोडक्शन में जैसे आपके जर्म सेल्स बनते हैं, तैयार होते हैं, उनसे किस तरीके से आपका जो है पूरा गैमीट तैयार होता है, वो आपके इंटरनल ऑर्गन्स में आएंगे। एक्सटर्नली दो जो ऑपोजिट सेक्सेस हैं, मेल और फीमेल हैं, उनका यूनियन कैसे होता है, कैसे एग का फर्टिलाइजेशन होता है, ये एक्सटर्नल ऑर्गन्स पर डिपेंड करता है। तो ये दो भागों में बटा हुआ है। Hello Diwakar and welcome to the session. तो पहले बात करेंगे फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की। फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में क्या क्या प्रेजेंट होता है? A pair of ovaries present होते हैं। अगर आप बायोलॉजी स्टूडेंट होंगे तो ऑब्वियसली आपको ये सारे जो नाम हैं ये सुने सुने से लगेंगे, क्योंकि सारे ही नाम आपके ह्यूमन रिप्रोडक्शन में यूज होते हैं, है ना। अ पेयर ऑफ ओवरीज होती है, ओवरी जो है ओविडक्ट्स प्रेजेंट होते हैं, अ पेयर ऑफ ओविडक्ट्स इसमें होते हैं। एक कॉमन ओविडक्ट होता है जिसे मीडियन ओविडक्ट भी कहा जाता है। uh, तो it's a very interesting name, Padan. So नमस्ते पादन जी एंड टी सीरीज अपना Bihar, good evening and welcome to the session. तो Because I think you are new to the class, दोनों ही आप नए लग रहे हैं मुझे क्लास में, तो ऑफ कोर्स आप अपना शुभ नाम हमारे साथ शेयर कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। चलिए, फिर स्पर्मेथिका इसमें प्रेजेंट होता है। A pair of accessory glands present होते हैं, ग्लैंड्स का भी कुछ रोल होगा। बर्सा कॉप्युलेट्रिक्स प्रेजेंट होता है, तो इससे कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये क्या होता है बर्सा कॉप्युलेट्रिक्स, तो इसके बारे में भी बात करेंगे। सारे ही जो आपके पार्ट्स हैं इनको एक एक करके एक्सप्लेन करेंगे, इनको समझेंगे कि इनका फंक्शन क्या है। पर उससे पहले डायग्राम देख लेते हैं किस तरीके का आपका फीमेल रिप्रोडक्टिव होता है। तो ये देखिए सामने आपके हैं, these are, these are your ovaries, this full one is your ovary, ये ओवरी है। और ये जो एक आप देख रहे हैं यहाँ से यहाँ तक जो जा रहा है, फिर ये सेल है, फिर ये सेल है, तो इस एक सेल को क्या कहते हैं, ओवेरियोल कहते हैं, ओवेरियोल। तो ओवरी जो है ओवेरियोल्स के संगम से बनती है, यानी कि बहुत सारे ओवेरियोल मिक्स, सॉरी यूनाइट होकर जो है ओवरी बनाते हैं। Okay, then you have ovarian ligament. तो यहाँ पर ये जो आप लास्ट स्ट्रक्चर देख रहे हैं इसे ओवेरियन लिगामेंट कहा जाता है। इस लिगामेंट के थ्रू ये ओवरी जो है अटैच रहती है इंसेक्ट की बॉडी से और अपनी पोजीशन को मेंटेन रखती है, है ना, हवा में तो नहीं रह सकती, तो ये इसके थ्रू अटैच होती है बॉडी में, जिससे अपनी पोजीशन जो है मेंटेन करके रखती है। सो, हमारी टी सीरीज का नाम गुलशन है, तो ये तो बहुत अच्छी बात है, तभी आपने I think अपना नाम टी सीरीज रखा है, है ना। चलिए, तो आपकी जो ये दो ओवरीज हैं, ये, आ, इनसे जो एग्स रिलीज होंगे इधर से, तो ये लेटरल ओविडक्ट में आएँगे पहले, जो टेढ़ा, ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, तो ये आपका लेटरल ओविडक्ट है। लेटरल ओविडक्ट दोनों जो है एक कॉमन डक्ट में मिलते हैं जो बीच में प्रेजेंट है। ये कॉमन ओविडक्ट है जिसको मीडियन ओविडक्ट भी कहा जा सकता है। उसके बाद यहाँ पर एक छोटा सा पाउच प्रेजेंट है, इस पाउच को स्पर्मेथीका कहते हैं। स्पर्मेथीका कई बार जो है स्पर्म्स को अपने पास स्टोर करके रख लेता है, तो इसको बार-बार मेल को ढूँढने की ज़रूरत नहीं पड़ती है स्पर्म डोनेशन के लिए, ये अपने स्पर्मेथीका से ही स्पर्म्स को यूज़ कर लेता है, तो इसमें स्पर्म्स स्टोर होते हैं। आपके ये जो लंबी लंबी दो इस तरीके के आप ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर देख रहे हैं, ये एसेसरी ग्लैंड्स हैं।
और ये एसेसरी ग्लैंड, स्पर्मेथीका दोनों ही जो है और साथ साथ कॉमन ओविडक्ट, ये तीनों जो है आपके वजाइना में ओपन होते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ये आपके वजाइना में ओपन होते हैं। तो ये आपका पूरा फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है। ओके, चलिए अब एक बार हम सबके आ, अंदर भी झांक कर देखते हैं क्या क्या प्रेजेंट होता है। ओवरीज में आपका प्रेजेंट पोजीशन क्या रहती है? They are present on the either side of the alimentary canal. Alimentary canal के दोनों साइड जो है आपकी ओवरी प्रेजेंट होती है, ठीक है। तो ये आपके आ, जो एलिमेंट्री कैनाल है उसके दोनों साइड प्रेजेंट होती है। Anteriorly they are connected with body wall. तो ये एंटीरियरली जो है बॉडी वॉल से कनेक्ट होती है बाय, हम्म, ठीक है। तो they are connected with the body wall by means of suspensory ligament. तो ये बॉडी वॉल से कैसे कनेक्ट होती है? सस्पेंसरी लिगामेंट्स की हेल्प से होती है, जो इसको इसकी पोजीशन में रखते हैं। तो हाँ जी, हनी बी में क्या है, सारे ही इंसेक्ट में इसी तरीके से होता है बच्चे, जो भी फीमेल इंसेक्ट्स होंगे। ओके, तो नीचे आपका ट्रैक्टर भी आ गया है, देखो कितना इंटरेस्टिंग लग रहा है, मुझे आज बहुत अच्छा लग रहा है। <laughs> These ovaries are covered with fat. ये ओवरीज जो है फैट की लेयर से कवर होती हैं ताकि प्रोटेक्टेड रहे, इनमें हार्म ना पहुंचे। ओके, तो ये फैट से कवर्ड रहती हैं and they are richly covered with trachea. तो आप सब लोगों को पता है ट्रैकिया क्या है। ट्रैकिया जैसे हमारा ये ट्रैकिया सिस्टम होता है, इसी तरीके का इंसेक्ट में भी ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं जिन्हें ट्रैकिया कहते हैं, और ये ऑक्सीजन सप्लाई का काम करते हैं। तो आपकी ऑक्सीजन सप्लाई का काम ट्रैकिया करती है ओवरीज में। तो ओवरीज के आसपास जो है काफी सारी ट्रैकिया प्रेजेंट होती हैं जो ऑक्सीजन सप्लाई का काम करती हैं। चलिए, तो ये आपका पूरा ओवरीज हुआ। अब ओवरीज किससे बनती है? ओवेरियोल से बनती है। ओवेरियोल्स जो है आपके ये डबल लेयर स्ट्रक्चर में सेलुलर वॉल में प्रेजेंट होते हैं। जो एक ओवेरियोल है इसके चारों तरफ डबल लेयर की मेम्ब्रेन है जो इसे प्रोटेक्ट रखती है। जो बाहरी मेम्ब्रेन है, बाहर वाली मेम्ब्रेन जो है वो ट्रैकिया से अबंडेंट रहती है, यानी कि उस पर ट्रैकिया चिपकी रहती है ताकि ओवरी को पूरी ऑक्सीजन मिल सके। और जो इनर लेयर है, इनर लेयर आपकी जो है इलास्टिक इन नेचर होती है और मतलब फ्लेक्सिबल होती है, और ये आपका अंदर का हिस्सा ओवरियोल का बनाते हैं। मुझे कितने साल हुए हैं पढ़ाते हुए, क्या करना है आपने?
चलिए, तो मुझे बच्चा तीन से चार साल हो गए होंगे पढ़ाते हुए, काफ़ी नहीं है क्या? चलिए चलते हैं। The eggs are discharged into the lateral oviducts, right? The eggs are discharge into lateral oviducts. Lateral oviducts मैंने आपको दिखाए थे। आपकी जो ओवरी प्रेजेंट होती है ये इस तरीके से इस डक्ट में आती है। This is your lateral oviduct, और lateral oviduct of each ovary joins to late, uh, each side of the wall. तो ये दो-, uh, जो है lateral oviducts are joined from a lateral oviduct to each side. The wall of the oviduct is gran-, uh, glandular and muscular. तो ये जो लेटरल ओविडक्ट्स होते हैं इसमें, uh, जो है सेल्स हैं ये ग्लैंडुलर होते हैं, यानी कि कुछ माइनर ग्लैंड्स इसमें प्रेजेंट होते हैं, ग्लैंड, uh, ग्लैंड्स के सिक्रेशंस इसमें आते हैं। मीडियन ओविडक्ट क्या होता है? Two lateral oviducts combined to form a median oviduct, है ना। तो मैंने आपको बताया था यहाँ आपकी दूसरी ओवरी है, इससे भी लेटरल ओविडक्ट आएगा और ये यहाँ पर आकर मिल जाता है, तो इसको बोलते हैं मीडियन ओविडक्ट। तो इस मीडियन ओविडक्ट यानी कि ये कॉमन पैसेज है, जहाँ चाहे यहाँ एग इससे रिलीज हो चाहे एग इससे रिलीज हो, ये बीच में मीडियन वाले ओविडक्ट में आएगा। उसके बाद वजाइना प्रेजेंट होता है। Vagina is the, uh, in most of the insects median oviduct जो है आपका वजाइना में ओपन होता है। वजाइना बॉडी से बाहर ओपन होती है और उस ओपनिंग को क्या कहते हैं? वल्वा कहते हैं। ओके, सो, uh, फिर से जो है डायग्राम बनाना पड़ेगा आप लोगों के लिए। इस तरीके से ओवरी है, यहाँ पर कॉमन ओविडक्ट है और ये जो है वजाइना में ओपन होता है। और ये वजाइना जो बाहर बॉडी से बाहर ओपन होती है, ये ओपनिंग जो है इसको वल्वा कहते हैं, जिसके थ्रू जो एग्स हैं वो बॉडी से बाहर निकलते हैं। आ, काफ़ी क्लासेस हो गई हैं बच्चे आपके मॉर्फोलॉजी की, क्लासिफिकेशन हम कवर कर चुके हैं, इंसेक्ट के लेग्स, इंसेक्ट के विंग्स कवर कर चुके हैं, इंसेक्ट के एंटीना कवर कर चुके हैं, मॉर्फोलॉजी में डाइजेशन, एक्सक्रीशन, रेस्पिरेशन कवर कर चुके हैं। सो आई गेट काफ़ी क्लासेस कवर हो गई हैं आपकी मॉर्फोलॉजी से रिलेटेड। हाँ, ये मेरे साथ भी प्रॉब्लम है, आपके साथ नहीं है। <laughs> प्रोनाउंसिएशन में मुझे काफ़ी दिक्कत आती है। तो चलिए, तो आपकी जो ये वजाइना है ये बाहर जो ओपनिंग प्रेजेंट है जिसके थ्रू एग्स बाहर निकलते हैं, उस ओपनिंग का नाम है वल्वा।
उसके बाद इससे क्वेश्चन ज्यादातर पूछा जाएगा, बर्सा कॉप्युलेट्रिक्स। बर्सा कॉप्युलेट्रिक्स क्या है? कुछ इंसेक्ट में, ये सब में प्रेजेंट नहीं होता, ध्यान रखिएगा, ये केवल कुछ इंसेक्ट में प्रेजेंट होता है। Vagina develops a separate pouch, vagina जो है एक सेपरेट पाउच बना लेती है कॉल्ड बर्सा कॉपुलेट्रिक्स। इसको जो सेपरेट पाउच बनता है वजाइना में से ही, इसी को जो है बर्सा कॉपुलेट्रिक्स कहा जाता है। अ, इसमें फिर दो ओपनिंग प्रेजेंट होती है। जिन, अ, जिन इंसेक्ट में बर्सा प्रेजेंट होती है उनमें दो ओपनिंग्स प्रेजेंट होती है। वन इज वल्वा, एक तो वल्वा होती है जिसके थ्रू आपके, अ, जो है, अ, for the sperms entry, sperms की एंट्री के लिए प्रेजेंट होती है और ये एट्थ सेगमेंट में प्रेजेंट होती है। It is present in the eighth segment. जो आपकी एब्डोमिनल सेगमेंट है, आठवीं सेगमेंट पर ये ओपनिंग प्रेजेंट होती है, वल्वा ओपनिंग, और ये स्पर्म की एंट्री के लिए प्रेजेंट होती है। दूसरी ओपनिंग है जिसे कहते हैं ओवीपोर, ओवीपोर और गोनोपोर। ये जो ओवीपोर है ये डिस्चार्जिंग ऑफ एग्स के लिए होती है, यानी कि एग्स जो है ओवीपोर से रिलीज होंगे लेकिन स्पर्म की एंट्री वल्वा से होगी। ओवीपोर जो है आपका नाइन्थ सेगमेंट पर प्रेजेंट होता है, वल्वा आपका एट्थ सेगमेंट पर प्रेजेंट होता है। कौन से कौन से इंसेक्ट में ये देखा गया है? लेपिडोप्टेरा में और वाटर बीटल्स में ये देखा गया है। तो जो नॉर्मल और सारे इंसेक्ट हैं जिनमें केवल एक ही ओपनिंग प्रेजेंट है, उसमें दोनों ही काम उसी ओपनिंग से होंगे, है ना। स्पर्म की एंट्री भी वल्वा से होती है, एग्स का बाहर निकलना भी वल्वा से होता है। यहाँ जिसमें बर्सा प्रेजेंट होता है उसमें दो ओपनिंग्स होती हैं, वल्वा से स्पर्म एंटर करता है और ओविपोर से एग निकलता है। तो वल्वा जो है एट्थ सेगमेंट पर प्रेजेंट होता है, ओविपोर आपका नाइन्थ सेगमेंट पर प्रेजेंट होता है। माउथ पार्ट्स भी कवर किए हैं बच्चा, types of mouth part, modification, your labium, hypolarynx, सब कवर कर लिया हमने माउथ का भी। हेड के टाइप्स भी कवर किए हैं। तो मॉर्फोलॉजी ऑलमोस्ट आपकी कंप्लीटेड ही है। ओके, उसके बाद स्पर्मेथिका प्रेजेंट होता है। It is a sac like structure, ये एक बलून जैसा सैक लाइक स्ट्रक्चर है। कंसिस्ट ऑफ स्पर्मेथिकल ग्लैंड्स, इसमें स्पर्मेथिकल ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं। तो ये ग्लैंड्स क्या करते हैं, ये ऐसे सिक्रेशंस, ऐसे पदार्थ निकालते हैं जिनकी वजह से आपका जो एग है वो, अ, सॉरी स्पर्म है, स्पर्म ज़्यादा लॉन्ग टाइम तक जी सके, उस पर सर्वाइव कर सके, है ना। तो स्टोरेज करने के लिए उसको कंजीनियल कंडीशंस भी देनी पड़ेंगी, तो उस तरीके के कुछ सिक्रेशन निकाले जाते हैं जिससे स्पर्म ज़्यादा दिन तक स्टोर हो सके स्पर्मेथिका में।
उसके लिए एंड ओपन्स इनटू वजाइना, और ये जो आपकी स्पर्मेथिका है इसका डक्ट भी, अ, डायरेक्टली वजाइना में ओपन होता है थ्रू स्पर्मेथिकल डक्ट, और जिस, अ, डक्ट के थ्रू ये वजाइना में, अ, ओपन होता है उसका नाम है spermatheca duct. This is mainly used for storing the sperms. इसका काम है स्पर्म्स को स्टोर करके रखना, और इसमें जो ये फ्लूइड्स रिलीज होते हैं ये लॉन्गिटिविटी ऑफ द सेल्स के लिए होते हैं, ताकि सेल्स की जो लाइफ है वो कुछ घंटों के लिए और बढ़ जाए, ताकि जब भी आपकी फीमेल को ज़रूरत हो वो इनको यूज़ कर पाए। So this is spermatheca. Okay, उसके बाद एसेसरी ग्लैंड्स होते हैं जो एसेसरी करने वाले हैं, यानी कि हेल्प करने वाले हैं। They are a pair of collateral glands secrete the substance responsible for formation of ootheca in cockroaches. तो एसेसरी ग्लैंड्स में जो है आ, कुछ ऐसे सब्सटेंस रिलीज होते हैं जिसकी वजह से ऊथीका फॉर्मेशन होती है कॉकरोच में और मैंडेट्स में। ऊथीका केवल कॉकरोच और मैंडेट्स में ही प्रेजेंट होता है। तो यहाँ से भी एक क्वेश्चन बनता है आपका, क्या क्वेश्चन बनेगा, ऊथीका किस में प्रेजेंट होता है? तो ऊथीका आपका कॉकरोच और प्रेइंग मैंटिड्स में प्रेजेंट होता है, और किससे बनता है, एसेसरी ग्लैंड से बनता है। ओके, उसके बाद कुछ Insects में जो है पॉइजनस सिक्रेशंस होते हैं, जैसे कि हिमनोप्टेरा ऑर्डर में, है ना। आप लोगों को पता ही है जो आपकी बीज हैं, वास्प हैं, हम कहते तो हैं हमें मधुमक्खी ने काट लिया, हमें ततैये ने काट लिया, बट बेसिकली मधुमक्खी आपको काटती नहीं है, काटा मुंह से जाता है, राइट। तो ये इसमें क्या है, एक ओविपोजिशन, अ, के लिए प्रेजेंट होता है ओविडक्ट। तो इसमें कुछ वो स्पाइन लाइक स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो जाता है इस तरीके का, इसके एब्डोमेन में, अ, के पीछे वाली सेगमेंट्स में। तो ये स्पाइन लाइक स्ट्रक्चर जो पीछे प्रेजेंट होता है वो ये हमारी स्किन में अंदर, अ, डालता है और स्किन को पंचर करता है, और उससे जो है, अ, कुछ पॉइजनस सिक्रीशंस निकलते हैं जिसकी वजह से हमारी स्किन में एलर्जी होती है, खुजली चलती है या स्वेलिंग हो जाती है। तो ये जो सिक्रीशंस निकलते हैं पॉइजनस, ये आपके एसेसरी ग्लैंड्स से निकलते हैं हिमनोप्टेरा ऑर्डर में, जिसमें बीज और वास्प आते हैं। ओके, और कुछ स्टिकी सब्सटेंस भी इसी ग्लैंड से निकलते हैं। स्टिकी सब्सटेंस आप लोगों ने ट्राइकोडर्मा कार्ड्स देखे हैं ना, तो एक कार्ड पर सारे जो, अ, अंडे हैं वो चिपके रहते हैं, वो कहीं घूमते नहीं रहते ना कि हम लोग ऐसे कार्ड करेंगे और वो गिर जाएंगे, तो वो इस स्टिकी सब्सटेंस की वजह से चिपके रहते हैं। तो, अ, जहाँ भी आपका जो इंसेक्ट है वो ओविपॉजिट करेगा, यानी कि अंडे देगा, तो प्लांट की लीफ पर अंडे दे सकता है, स्टेम पर दे सकता है, सॉइल पर दे सकता है, कभी लीफ के नीचे भी देता है, अंडर साइड भी देता है। तो ये अंडे गिरकर फूटे नहीं, इसके लिए ये सिक्रेशन बनाया जाता है, स्टिकी सिक्रेशन, कि जहाँ जिस सरफेस पे अंडे देगा उसमें जो है ये चिपक जाएगा और गिरेगा नहीं। तो ये काम भी जो है एसेसरी ग्लैंड्स का है, ताकि अंडों को सुरक्षित रखा जा सके, राइट। चलिए, देन टिपिकल ओवेरियोल्स और एग ट्यूब जो है आपकी, इसमें तीन मेजर स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं। टर्मिनल फिलामेंट प्रेजेंट होता है, एग ट्यूब प्रेजेंट होता है, supporting stalk and pedicel present होता है। ओके, तो आज मस्टम काफी दिनों बाद वापस आए हैं क्लास में, कोई बात नहीं, आ, वो आजकल पढ़ाई में बड़े बिजी हैं। चलिए, तो टिपिकल ओवेरियोल एग जो है आपके तीन स्ट्रक्चर प्रेजेंट है, टर्मिनल फिलामेंट प्रेजेंट है, एग्स की ट्यूब प्रेजेंट होंगी और सपोर्टिंग स्टॉक और पेडिसल प्रेजेंट होगी। तो आपका जो बेसिकली एक ओवेरियोल है वो इस तरीके का दिखाई देता है, जो नीचे डायग्राम है। जो ऊपर का स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं, जो नैरो स्ट्रक्चर है, ये नैरो स्ट्रक्चर जो है ये आपका टर्मिनल फिलामेंट है। दिस इज टर्मिनल फिलामेंट, जो आगे का स्ट्रक्चर है, ठीक है। उससे पीछे प्रेजेंट होता है जर्मेरियम, जर्मेरियम प्रेजेंट होता है। जर्मेरियम में क्या होता है, इसमें डेवलपिंग जर्म सेल्स होते हैं जो अलग-अलग स्टेजेस पर पहुंच चुके हैं, है ना। कोई अपने फाइनल स्टेज पर है, मैच्योर हो चुका है, जो सबसे आगे है यानी कि ये जो एग होगा वो सबसे मैच्योर हो चुका होगा और ये रिलीज होगा, ठीक है। जो पीछे होंगे वो यानी कि अभी इमेच्योर है, वो डेवलपिंग स्टेज में है, राइट। तो ये जर्मेरियम में आपके डेवलपिंग जर्म सेल्स होते हैं। फिर विटेलेरियम होता है, विटेलेरियम में आपके जर्म सेल्स प्रेजेंट होते हैं, दे आर नॉट डेवलपिंग, वो आपके जो है वहां पर स्टोर है विटेलियम में, जो कि जर्म सेल्स हैं। ओके, तो ये आपके जो है यहाँ प्रेजेंट होंगे विटेलेरियम में। विटेलेरियम में आपके जर्म सेल्स प्रेजेंट होते हैं। और ये जो पूरा ओवेरियोल है ये दो मेम्ब्रेन से जो है कवर्ड होता है, मैं आपको बता चुकी हूँ पिछली स्लाइड में, outer membrane and inner membrane. साथ साथ यहाँ पर आपकी डेवलपमेंटल स्टेज भी दी हुई है नीचे, यानी कि एम्ब्रियो में जो है आपका केवल इतना पोर्शन डेवलप होता है ओवेरियोल का, लार्वे में जर्मेरियम तक डेवलप हो जाता है, प्यूपे में जर्मेरियम जो है कंप्लीट हो जाता है, और जिसमें विटेलेरियम भी प्रेजेंट होता है तो इमैगो स्टेज आ जाती है, यानी कि एडल्ट स्टेज आ जाती है। तो ये थोड़ा थोड़ा डेवलप होता है और जब तक इसकी एडल्ट स्टेज आती है, जब तक पूरा वो आ, आपका इंसेक्ट है वो एडल्ट बन चुका है, तब तक ये आपका आ, जो ओवेरियोल है ये भी पूरा डेवलप हो जाता है। So this is the structure of ovariole.
चलिए, तो फीमेल काफ़ी पढ़ लिए है, अब मेल भी पढ़ लेते हैं थोड़ा सा, है ना, थोड़ा सा मेल को भी इम्पोर्टेंस दे देते हैं, अदरवाइज फीमेल को अटेंशन सीक, सीक करना ज़्यादा पसंद होता है। चलो, तो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ेंगे। इसमें a pair of testis present होती है, a pair of vas deferences present होगी, सेमिनल वेसिकल प्रेजेंट है, इजैक्यूलेटरी डक्ट प्रेजेंट है, एसेसरी ग्लैंड प्रेजेंट है, जेनिटेलिया प्रेजेंट है। ओके, तो उनमें से आधे स्ट्रक्चर आप लोगों ने बायोलॉजी में ऑलरेडी पढ़ रखे हैं, सुन रखे हैं, तो ऐसा नहीं है कि ये नाम हमने फर्स्ट टाइम सुने हैं मैम, ये हमें याद नहीं होंगे। तो ये आपके जो है मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के पार्ट्स हैं। आइए इनके बारे में भी एक एक करके जान लेते हैं। पहले इनका डायग्राम देख लेते हैं। तो, अ, आपकी जो जहाँ ओवरी प्रेजेंट थी फीमेल में, वहाँ टेस्टिस प्रेजेंट होती है मेल में। तो ये जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हैं, अ, गोल सैक लाइक स्ट्रक्चर होता है, ये टेस्टीज होती हैं। ये टेस्टीज से जो है स्पर्म रिलीज होता है और, अ, ये जो आप, अ, नैरो सी पाइप देख रहे हैं, इसे वास, वास डिफरेंस, अ, डिफरेंस कहते हैं। तो इसके थ्रू जो है आपका, अ, स्पर्म ट्रेवल करके आगा और यहाँ पर आपका ये जो स्ट्रक्चर है थोड़ा स्वेलन है, मोटा है, डायमीटर इसका ज़्यादा है, तो ये आपका सेमिनल वेसिकल प्रेजेंट होता है। तो ये आपका सेमिनल वेसिकल है और ये वास डिफरेंशिया है। ओके, तो पतली वाली जो है ऊपर है वो वास डिफरेंशिया है, नीचे है मोटी है वो सेमिनल वेसिकल है। ये दोनों बिल्कुल आपके जैसे फीमेल है उसी में, अ, लेटरल डक्ट्स जो है कॉमन डक्ट्स में आके मिलते हैं। वहां पर इसका नाम कॉमन डक्ट या मीडियन डक्ट था, यहाँ पर इसका नाम इजैक्यूलेटरी डक्ट होता है। ओके, तो यहाँ पर इसका नाम इजैक्यूलेटरी डक्ट होगा और ये इजैक्यूलेटरी डक्ट से आपका जो स्पर्म है इंसेक्ट की बॉडी से बाहर निकल जाएगा। उसे, उसमें आपके जो, अ, एसेसरी ग्लैंड्स हैं वो लेटरली इस तरफ प्रेजेंट होते हैं, इसमें अंदर की साइड प्रेजेंट होते हैं जो आपके एसेसरी ग्लैंड्स होते हैं। तो ये जो पूरा स्ट्रक्चर है ये मेल रिप्रोडक्टिव इन इंसेक्ट का स्ट्रक्चर है। आइए एक एक करके इन ऑर्गन्स की फंक्शनैलिटीज को जान लेते हैं। They lie above the alimentary canal, ये एलिमेंट्री कैनाल के ऊपर लाई करते हैं पोजीशन में जो आपकी टेस्टीज होती हैं। They are connected to the body wall through translucent duct. आपकी जो ओवरीज थी वो फिलामेंट से कनेक्टेड थी, लिगामेंट से कनेक्टेड थी, वहीं टेस्टीज जो है ट्रांसल्यूसेंट डक्ट से कनेक्टेड हैं। और Each testis consist of a number of oval shape structures known as follicles. तो इसमें आपकी हर टेस्टिस में जो आपका ये सैक लाइक स्ट्रक्चर है, टेस्टिस है, इसमें इस तरीके के ओवल स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं बहुत सारे। और जैसे उनका वहां पर नाम क्या था, ओवेरियोल्स था, यहाँ पर इनका नाम क्या है, फॉलिकल्स। इनको फॉलिकल्स कहते हैं। The entire follicle is covered by peritoneal membrane. जो आपका एक फॉलिकल है वो आपके एक मेम्ब्रेन से कवर्ड रहता है जिसका नाम है पेरिटोनियल मेम्ब्रेन। ओके, तो एक फॉलिकल की जो कवरिंग है उसे पेरिटोनियल मेम्ब्रेन कहते हैं, लेकिन जो पूरा का पूरा टेस्टिस है उसका जो कवर बनाता है उसको स्क्रोटम कहते हैं। तो पूरी टेस्टिस का जो कवर होता है जो इसके ऊपर प्रेजेंट होगा उसको स्क्रोटम कहते हैं। जो एक फॉलिकल के ऊपर जो लेयर होती है उसको पेरिटोनियल कहते हैं, राइट। तो ये आपकी टेस्टिस हैं जो एलिमेंट्री कैनाल के ऊपर प्रेजेंट होती हैं। उसके बाद नेक्स्ट है आपका vas deferences. Vas deferences are long tubes, ये लंबी ट्यूब्स हैं by union of vas efferences. बहुत सारी वास इफरेंसेस निकलती हैं जो यूनाइट होकर क्या बनाती हैं, वास डिफरेंस बनाती हैं। ठीक है, तो इफरेंस से डिफरेंस बनता है, यानी कि उल्टा हो रहा है ए बी सी डी से। वैसे तो ई, डी ई से पहले आता है, लेकिन यहाँ पे आपको उल्टा याद रखना है। इफरेंस पहले आता है, डिफरेंस बाद में आता है, तो रिवर्स ए बी सी डी याद रख लेनी है इसमें। ठीक है, तो काफी सारे वास इफरेंसेस जो हैं वो मिलके क्या बनाते हैं, वास डिफरेंसेस बनाते हैं। Which receives the sperm from the testes. तो टेस्टीज से जो स्पर्म निकलते हैं वो यहाँ पर रिसीव होते हैं वास डिफरेंसेस में, and they are allowed to transport to ejaculatory duct. और इनको इजैक्यूलेटरी डक्ट तक पहुंचाने का काम ये वास डिफरेंसेस करता है। ठीक है, फिर इसमें आपका सेमिनल वेसिकल्स प्रेजेंट है जिसका डायमीटर थोड़ा बड़ा होता है, थोड़ा फूला हुआ सा स्ट्रक्चर होता है। Each vas deferences becomes enlarge posteriorly, पीछे की तरफ पोस्टीरियर साइड में जो है वो एनलार्ज्ड होते हैं और एक सैक लाइक स्ट्रक्चर बना लेते हैं, इन्हें सेमिनल वेसिकल कहते हैं। ओके, तो आपका जो वास डिफरेंसेस है उसी का पार्ट है सेमिनल वेसिकल। पहले तो ये पतली ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर था, पर नीचे पोस्टीरियर एंड की तरफ आता है तो ये जो है सैक लाइक स्ट्रक्चर बना लेता है और इसको कहा जाता है सेमिनल, सॉरी, सेमिनल वेसिकल। तो सेमिनल वेसिकल इसको कहा जाता है। ये आपके वास डिफरेंसेस का ही पार्ट है। वास डिफरेंसेस पोस्टीरियर एंड में, पीछे के एंड में स्वेल हो जाती है, सैक लाइक स्ट्रक्चर बनाती है, उसे सेमिनल वेसिकल कहा जाता है। For storage of spermatozoa for some time. तो यहाँ पर जो है स्पर्मेटोजोआ का स्टोरेज किया जाता है कुछ टाइम के लिए, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि सालों साल तक यहीं स्टोर रहेंगे, सालों साल तक वो टेस्टिस में स्टोर्ड रहते हैं, लेकिन कुछ टाइम के लिए स्पर्मेटोजोआ को सेमिनल वेसिकल में स्टोर किया जाता है एंड यही जो है इसका मेजर और मेन फंक्शन है। उसके बाद आएंगे इजैक्यूलेटरी डक्ट पर। इजैक्यूलेटरी डक्ट जो है आपका vas deferences of two testis unite posteriorly to form a common medium ejaculatory duct. तो ये जो है आपके वास डिफरेंसेस दो मिलकर एक कॉमन डक्ट बनाते हैं। इस कॉमन डक्ट का नाम है इजैक्यूलेटरी। तो ये जो कॉमन डक्ट है यहाँ से आपका स्पर्म जो है बॉडी से बाहर निकलता है। The terminal section of ejaculatory duct is enclosed in a finger-like evagination of the body wall, which is called male copulatory organ, या फिर इसका नाम क्या है, एडिएगस, या it is synonym to your penis. तो बेसिकली आपका जो इजैक्यूलेटरी डक्ट है वो इस ऑर्गन में आके एंड होता है विच नेम्स एडिगियस। इंसेक्ट में इसको एडिगियस बोला जाता है। This is the male copulatory organ जिसकी हेल्प से वो फीमेल वजाइना में स्पर्म्स को रिलीज करता है। तो ये, अ, जो आपका <coughs> सांस ले लूं भैया, आज तो सांसें ही हो गई हैं ऊपर नीचे, इतना बुलवाया तुम लोगों ने। तो ये जो आपकी इजैक्यूलेटरी डक्ट है ये ख़त्म होते हैं यहाँ पर, जिसमें एडिएगस या पेनिस प्रेजेंट होता है। इस पेनिस के थ्रू या एडिएगस के थ्रू जो है आ, जो स्पर्म्स होते हैं वो फीमेल वजाइना में रिलीज किए जाते हैं at the time of copulation, ठीक है। तो ये आपके इजैक्यूलेटरी डक्ट्स हैं। उसके बाद एसेसरी ग्लैंड्स का क्या काम है? <clears throat> एसेसरी ग्लैंड्स एक से तीन पेयर में प्रेजेंट होते हैं, यानी कि किसी में एक भी हो सकते हैं, किसी में तीन पेयर भी प्रेजेंट हो सकते हैं। Which opens into ejaculatory duct, ये इजैक्यूलेटरी डक्ट में जो है ओपन होते हैं। The most cases their secretion mix with spermatozoa. इनका जो एसेसरी ग्लैंड्स है, इनका जो सिक्रेशन होता है वो स्पर्मेटोजोआ जो ट्रेवल करके आ रहा है टेस्टिस से उसके साथ मिक्स हो जाता है।
These glands are called mushroom glands in cockroaches and mantids. केवल मशरूम ग्लैंड्स इनको कहा जाता है कॉकरोचेस और मैंडेट्स में। तो मैंडेट्स और कॉकरोच में इनका नाम मशरूम ग्लैंड होता है क्योंकि ये मशरूम शेप के होते हैं। यहाँ पर आप पिक्चर देख रहे हैं, नॉर्मली हमने यहाँ पर मेल पार्ट की पिक्चर देखी थी, तो ये इस शेप में प्रेजेंट होते हैं नॉर्मली, लेकिन कॉकरोचेस और मैंडेट्स में ऐसी शेप इनकी हो जाती है। तो ये मशरूम टाइप एक शेप बना लेते हैं, इसीलिए इनको मशरूम ग्लैंड कहा जाता है कॉकरोचेस एंड मैंडेट्स में। ओके, उसके बाद आ, आ, जो सिक्रीशन है ये करते हैं facilitate sperm transmission from male to female. तो स्पर्म बेचारा अकेला ट्रेवल करके नहीं आ सकता है, ही इज़ वेरी स्मॉल, बहुत छोटा है, तो उसको सिक्रीशंस की ज़रूरत पड़ती है, लिक्विड की ज़रूरत पड़ती है जिस मीडियम में वो रह पाएगा और जिस मीडियम के थ्रू वो ट्रांसफ़र होगा मेल बॉडी से फीमेल बॉडी में। तो ये जो ट्रांसफ़र किया जाता है, ये सिक्रीशंस आपके एसेसरी ग्लैंड्स जो हैं वो सिक्रीट करते हैं। तो उनका काम होता है कि स्पर्म की जो मॉर्टेलिटी है उसको जिंदा रखना, उसको एक्टिव रखना और उसको मेल से फीमेल में ट्रांसफ़र करना। तो ये जो है इन सिक्रीशंस का काम होता है। तो this are your accessory glands. तो चलिए, तो अब हो गई है फाइनली छुट्टी। तो आज काफ़ी सारा पढ़ लिया है वैसे, एक्चुअली तो मैंने काफ़ी कुछ कट भी किया है। यू कैन हैव और रिप्रोडक्शन पे एक और क्लास हो सकती है, but I think from your exam point of view इतना काफ़ी है। मॉर्फोलॉजी से ज़्यादा डीप नहीं कोई भी पूछता है, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास हमारी यहीं पर समाप्त होती है। सुबह साढ़े ग्यारह बजे मिलेंगे अपनी ibps afo की क्लास में with your crop physiology questions. Okay, तो आप लोगों के लिए खुशखबरी है भाई, ibps afo का बैच आपका लॉन्च हो गया है फाइनली, और यहाँ पर मैं हूँ, देख सकते हो आप। <laughs> So you get all the classes. हम पांच एग्रीकल्चर फैकल्टी तो आपकी है ही, साथ में आपके मैथ्स, इंग्लिश और रीजनिंग की फैकल्टी भी रहेंगी, which are one of the best faculty in Adda. तो you are going to be having like बहुत अच्छा पैकेज, और इसकी कॉस्ट रहेगी आपको 3199। ये आज के लिए है क्योंकि अभी आपका जो है 80% ऑफ चल रहा है, ठीक है। कल हो ना हो, आज का बता देती हूँ।
तो आज इस पर 80% ऑफ चल रहा है, तो आपको इसका प्राइस जो है क्या पड़ेगा, 3199। दैट मीन्स आपको यहाँ पर 5 और 3 8 फैकल्टी के लिए 6 महीने के लिए 3200 रुपये खर्च करने हैं। तो आप ऑलमोस्ट 6 महीने के लिए एक फैकल्टी को केवल 350 रुपये दे रहे हैं पढ़ाने के, इससे कम और क्या होगा। <laughs> चलिए, और ऊपर आपसे महापैक है, महापैक के बारे में आप जानते हैं, आपकी डबल वैलिडिटी चल रही है, लेकिन वो केवल महापैक पर चल रही है और पैकेजेस पर समाप्त हो गई है। तो डबल वैलिडिटी का क्या मतलब है, यानी कि पहले ये आपको 12 महीने के लिए एक्सेस मिलता था, लेकिन अभी आपको और 12 महीने के लिए मिलेगा, यानी कि 2 साल का पूरा एक्सेस आपको इसमें मिलता है, जिसमें जितने भी एग्रीकल्चरल रिलेटेड पैकेजेस हैं, चाहे आप स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की तैयारी कर रहे हैं, NABARD की कर रहे हैं, AFO की कर रहे हैं, एनएफएल की कर रहे हैं, एनएससी की कर रहे हैं, कोई भी एग्जाम दे, ये सारे पैकेजेस जो अवेलेबल होंगे इनका एक्सेस आपको इसमें 2 साल के लिए मिलेगा। So you can have the Mahapack और अपनी तैयारी जो है, ये नहीं है कि आज मैं इस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहा हूँ, ये पैक खरीद लिया, नहीं हुआ दूसरा पैक खरीद लिया, तो ऐसे ज़्यादा पैसे वेस्ट करने से अच्छा है कि एक महापैक लीजिए, सारे एग्रीकल्चरल एग्ज़ाम इसी से आप दे पाएंगे। इसमें सारा सिलेबस है, वीडियो क्लासेस भी होंगी, लाइव क्लासेस भी होंगी, टेस्ट सीरीज़ भी होंगी, ई बुक्स भी होंगी। तो आप अपने टेस्ट सीरीज से अपने आप को एनालिसिस भी कर सकते हैं, ई बुक से अपने क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, लाइव क्लासेस में अपने डाउट्स भी पूछ सकते हैं, रिकॉर्डेड क्लास से अपना सिलेबस भी कर सकते हैं। तो सब कुछ इसमें प्रेजेंट होता है। इसकी कॉस्ट क्या है? इसकी कॉस्ट है 6799, क्योंकि अभी 80% ऑफ चल रहा है और this two is for 2 years, 2 साल के लिए आपको ये मिलेगा। ओके, और इसमें जो है आपको कोड यूज करना है Y448A, तभी आपको ये 80% का डिस्काउंट मिलेगा। चार प्लस चार आठ ए फॉर एग्रीकल्चर। इफ्को का एग्ज़ाम कब होगा? इफ्को के एग्ज़ाम के लिए हम सभी वेट कर रहे हैं दिवाकर। एंड मोस्ट प्रोबेबली देखिए, जो आपके पीछे की हिस्ट्री देखें तो आपकी जो भी लास्ट डेट होती है फॉर्म भरने की, उससे लगभग एक डेढ़ महीने बाद एग्ज़ाम कंडक्ट हो जाता है। ऐसी इफ्को की हिस्ट्री है। बाकी भैया वो क्या प्लानिंग कर रहे हैं ये हम कुछ नहीं कह सकते हैं, तो हिस्ट्री बेसिस पर ही चलेंगे। हिस्ट्री बेसिस पर आपका मई एंड तक एग्ज़ाम हो जाना चाहिए। बाकी इफ्को के सीईओ की मर्जी भाई, मेरी कौन सुनता है। चलिए, तो आज की क्लास में इतना ही। कल फिर मिलते हैं अपनी ibps afo की क्लास में सुबह 11:30 बजे। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, सुरक्षित रहिएगा। Good bye, take care.